नमस्कार मैं हूँ आपके साथ एहिंशा नेशनल ओडिट 24 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बदा देगी खबर उत्तर पिर्देश के फिरोजबाद देख्ट दिसी लहरी इस कारेकरम में भाग लेने के लिए शहर के कई गड़मान लोग मौजुद रहें बताया इस पिरकार से खिलाडियों का उत्सा वर्दन हमें लगतार करते रहना चाहिए क्योंकि जब खिलाडियों का उत्सा वर्दन होता है तो उससे नए युवाओं मे खेल के प्रती रूची उत्पन होती है इसी करम में फिरोजबाद की महिला क्रिकेटी मंडर 19 की खिलाडी सोनम यादफ का भव्वे रूप से सम्मान समारो पालिवाल ओरिटोरियों में किया गया जहां पर बड़ी संख्या में लोग दर्शक बन कर पहुंचे नगर विधायक ने भी सोनम यादफ का उच्छा बर्दन किया इर्फान अब्बासी के साथ देखे रिपोर्ट आज सोनम यादफ का अंडर 19 महिला किरके टीम में चेहन हुआ है क्या कहना चाहिने हमारे देश के लिए बहुत जर्फी बात है कि हमारे ख्रोजबाद के एक वेटी के टीम में चेहर हुआ है आज से बहुत सारी बोटिया फ्रोजबाद इसकी से और भी निकल गए और उनका वविश्च्छ जो है बहुत इद्वल हो ऐसी हम सब की कामना है और उनकी अत्रिक्त और भी इच्छेल अड़कियां है जिनका जो है चेहन की प्रेक्रिया में इस्टेट में जो रही है वहां हमेरे फिरोजबाद के बिदाएक जी हम मेरे पराबर में केश्व लेहरी जीजर बैठे हुए है उन सभी लोग का बहुत आशीरबाद रहा है जो है हुवेटी ने आदो इतना बड़ा नाम कमाया है और हम सभी का आशीरबाद हमेशा इसी प्रकार से उनके बना रहा है आज और वाकई यहां के जो लोगों ने आज का जो प्रोग्राम करा है जैसे डी सी गुप्ता जी उन्होंने वो आज इसके आयोजे क रहे है असलम भुला जी उन्होंने हमारे शेहर फिरोजबाद की जिले फिरोजबाद की एक बच्ची ने निकले आज पूरे इंडिया में पर बहुत बड़ी बात समझते हैं और हम चाहते हैं कि इस बच्ची का नेशनल लेवल पे सम्मान हो पर फिरोजबाद की लोग इतना प्रेम करते हैं अपने बच्चों से जैसे डी सी बैसर ने आज यह और्गनाइज किया है ऐसे ही एक नेशनल लेवल की संस्था को भी एक चो की बात है लेकिन हम जो इसे भी बहुत बड़ी कुछ बच्चे परिस्टी ना खाते हैं